ओके स्टूडेंट्स यहाँ तक हमने पढ़ लिया है। मैंने आपको सिनोनिम्स भी बता दिए मीनिंग्स भी बता दिए हैं। हमने टाइटल को भी अच्छे से पढ़ लिया है, जो प्री रीडिंग है उसको भी हमने देख लिया है और ये जो फर्स्ट पैराग्राफ है इसको भी हमने देख लिया है। याद रखिए, जो मैंने आपको तरीका बताया है, अगर आपके पास टाइम ना हो और आप शॉर्ट टाइम है और आपको मेन मेन पॉइंट्स देखने हैं तो मेन पॉइंट्स यही हमारे पास हैं। आप टाइटल देखो, उसमें जो हेडिंग्स है उसको देखो, सब हेडिंग्स को देखो, जो हाईलाइटेड वर्ड्स हैं उनको देखो, जो बोल्ड वर्ड्स, बोल्ड लेटर्स हों, बोल्ड वर्ड्स हों, उनको आपने देखना है। और जो फर्स्ट पैराग्राफ है उसको अगर आप पढ़ लें या फर्स्ट लाइन, हर पैराग्राफ का जो फर्स्ट लाइन है उसको पढ़ लें तो काफ़ी हद तक हमें आइडिया हो जाता है कि ये यूनिट या ये स्टोरी या ये जो ऐसे हमारे पास होते हैं वो किस चीज़ से रिलेटेड है, किस बात को उसका मेन आइडिया बनाया गया है। ठीक है। और ये हमारे पास स्किमिंग की भी टेक्निक होती है। जब हम जैसे समरी अगर बना रहे हों तो हम पूरा यूनिट अगर हमने पढ़ भी लिया हो या अगर हम ना भी पढ़ना चाहें, टाइम नहीं है जैसे कि मैंने हमको बताया, तो हम इन्हीं मेन मेन पॉइंट्स को पढ़ के हम उसको स्किम करके एक शॉर्ट सी समरी भी बना सकते हैं। ठीक है। अब मैं दोबारा से पढ़ूँगी, सिनोनिम्स वगैरह मैं आपको बता चुकी हूँ। अब मैं इसके साथ पढ़ के आपको ट्रांस ट्रांसलेट भी करूँगी और साथ में बताऊँगी भी कि हमने इस पैराग्राफ में क्या पढ़ा है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मॉडल ऑफ टॉलरेंस, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बर्दाश्त की मिसाल। रीडिंग से अब स्टार्ट करेंगे। O you who have believed, seek help through patience and prayer. ए लोगो जो ईमान रखते हैं, मदद तलाश करते हैं सब्र और इबादत के ज़रिए। इंडीड, बेशक, no doubt, Allah is with the patient, अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। By tolerance we mean a fair and objective attitude towards those whose lifestyle differs from ours. Tolerance is the virtue which enables a person to forbear the attitude, negative remarks and action with patience and calmness. The life of Hazrat Muhammad Sallallahu is a superb example of tolerance. It is his tolerance that let him forgive his worst enemies. Truly, he is an epitome of tolerance, forgiveness, patience and compassion. The Holy Quran describes him as Rahmatul Alameen, a mercy unto the whole mankind and the universe. सबसे जो पहली जो लाइन है हमारे पास, फर्स्ट लाइन है जो हाईलाइटेड है ब्लू कलर कलर में।
ये हमारे पास, जैसे कि मैंने आपको बताया कि अल-बकरा, सूरह बकरा की एक आयत है। इसमें मोमिनीन को पुकारा गया है, मोमिनीन को से बात की जा रही है कि ए मोमिनो या ए लोगों जो ईमान रखते हैं, seek help through patience and prayer, जो और जो नमाज और सब्र के ज़रिए अल्लाह की मदद को तलाश करते हैं या हासिल करते हैं या हासिल करने की कोशिश करते हैं। Indeed Allah is with the patient, बेशक अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। ये जो पैराग्राफ हमने पढ़ा है इसमें हमने ये पढ़ा है कि टॉलरेंस का मतलब है कि हमारा एटीट्यूड, हमारा बिहेवियर ऐसा होना चाहिए जो कि बामकसद हो, ऑब्जेक्टिव हो और फेयर हो, गुड हो दूसरे लोगों की तरफ हर सिचुएशन में। ठीक है। टॉलरेंस जो है एक ऐसी, एक ऐसा वर्चू है, एक ऐसी खूबी है, एक ऐसी नेकी है, एक ऐसा गुड कंडक्ट है कि जो कि एक इंसान को इस काबिल बनाती है, इनेबल करती है कि वो अपने नेगेटिव रिमार्क्स और नेगेटिव एक्शंस को पेशेंस और कामनेस के साथ, सब्र और सुकून के साथ फॉरबियर करे, रोक के रखे, बर्दाश्त करे। ठीक है। अब जब हमें गुस्सा आता है तो ऑब्वियसली हम हार्श वर्ड्स यूज़ करते हैं, हमारा बिहेवियर हार्श होता है, मार पीट करते हैं, गाली गलौज देते हैं। ठीक है। तो सब्र करना, जब हम, जब एक इंसान सब्र करता है तो वो अपनी जो गलत रवैया है, नेगेटिव एक्शन हो गया, नेगेटिव रिमार्क हो गया, उसको हम रोक के रखने में हमारी, हमारे अंदर पावर पैदा हो जाती है। ठीक है। The life of Hazrat Muhammad sallam is a super example of example of tolerance, यानी कि नबी पाक सल्लम की ज़िंदगी जो है बर्दाश्त की एक बेहतरीन मिसाल है। इस यूनिट में हम कुछ ऐसे इंसिडेंट्स हैं वो हम पढ़ेंगे नबी पाक सल्लम की ज़िंदगी से मुतल्लिक। It is his tolerance that let him forgive his worst enemies. ये आप सल्लम की बर्दाश्त ही थी कि जिस की वजह से आप सल्लम ने अपने बदतरीन दुश्मनों को भी माफ़ कर दिया। Truly he is an epitome of tolerance, forgiveness, patience and compassion. यकीनन आप सल्लम बर्दाश्त की, फॉरगिवनेस माफ़ करने की, पेशेंस सब्र करने की एंड कंपेशन और शफ़क़त की एक एक आला नमूना है। एपिटोम अ परफेक्ट एग्जाम्पल है। The Holy Quran describes him as रहमतुल आलमीन। कुरान पाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमतुल आलमीन के तौर पर बयान करता है। A mercy unto the whole mankind and the universe. तमाम इंसानियत और तमाम दुनिया या कायनात के लिए रहमत का वसीला। Students, this is all for today. I hope कि आपको लेक्चर अच्छे से समझ आ गई होगी। आप लोग इसको रीड करें, ठीक है, बार बार इसको पढ़ें। जो मुश्किल वर्ड्स है मैंने बहुत क्लियरली हर वर्ड को प्रोनाउंस किया है। आपकी प्रोनाउंसिएशन स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, आपकी रीडिंग स्किल्स जो है आपकी वो स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए। आप अगर प्रैक्टिस करते रहें तो I hope कि आप अपना जो गोल है उसको अचीव कर लेंगे, because practice makes a man perfect. This is all for today. Thank you, take care, अल्लाह हाफिज़।